नमस्कार आप देख रहे हैं आई एनेन 24 आर आपके साथ मैं हूँ पहली शौहार बिलेटिन के शुरुवात करते हैं हेड्लाइंस के साथ जारखन में टकैती का संसनी खेज मामला आया सामने गिरिटी के एक घर में चोरों ने धावा बोल कर चाल लाग नगत लूटे बिहार में दहज लोभियों का टूटा कहे शेकपूरा में पैसे के लिए बहु को जिन्दा चलाने की कोशिश सभी आरोफी फरार जारखन का लोहर दगा जिला अती नकसल प्रभाविच चिला है यहाँ पर एक समय था जब दिन में पुलिस की बूटों की आवाज ने आती थी जिहां हम बात कर रहे हैं लोहर दगा में होने वाले टी टूटी मैच के रोमाज का जब से जहारखन क्रिकेट एशोशियेसन से नेशनल के तरजपर क्रिकेट को हरी जण्डी मिली है तब से यहां के ग्रामिड इलाकों के खिलाडियों में पंक निकल आये हैं जिसे देखें या फिर जिस गली से गुजरें सभी में क्रिकेट का जुनून सवार है शहर के बी एस कॉलेज मैदान में होने वाले नेशनल के तरजपर टी टूटी फरवरी महिने के चार से साथ तारिक तक खेला जाना है जिसमें जहारखन की चार टीम के साथ दिल्ली उतरप्रदेश बं कि ट्रिकेट मैट का जातना लबूल पर हम लोग क्रिकेट मैट कराने जा रहे हैं और अच्छे-च्छे खिलाई लोग भाग लेने के पूरी समभावना है जाहूंगा कि खेल एक इत्याजिक हो और एक नया तरीके से इसको आयोजन किया जाएगा और सहर के अधिकतर लोगो कुछ से जोड़ दिया जाएगा है जारखन की जो चार्टी में और जारखन के बार उससे हम लोग बातचीत कर लिए उसका एक्सेप्टेंस एक दो दिन में आ जाएगा और इसके लिए कुछ उपसमीती हम लोग बना हैं इसको ठीक से मतलब सुचारू रूप से चलाने के लिए इसमें जैसे प्लियर समाने जो बाहर साएगे उनको कहां पर ठाराना कैसे करना है उसका उनके आवास का भोजन का और फिर उनको यहां से लाने ले जाने का यह सारा ब्यवस्ता हम करना है और रोज हम लोग आपस में करते हैं जिसमें हर पहलू पर चर्चा होती है और जो भी अच्छा बात निकल कराता है सामने उसको हम लोग इंप्लिमेंट करेंगे बिहार के मुख्यमंतरी दिशकुमान ने अपने साथ निश्चय के विकास समिक्षा के दोरान रोहतास जीले के संज्छोली प्रकंड के सुसाधी गाउं पहुँचे और अपने विकास को आँखों से देखा और जनता को संबोधीत किये मुख्यमंत्री के कारिक्राम और उनके उपर हुए बकसर जीले में हमले को लेकर जीला प्रशासन ने काफी चाक चौबन विवस्था की थी और सुरक्षा के पुगता इंतिसाम कर रखा था कि जहां एक परिंदा भी पर नहीं मार सके मुख्यमंत्री ने जन्ता को संबोधीत करते हुए कहा कि जिस तरह से आप लोगों ने बिहार से शराब बंदी जैसे कारिक्राम को अपना सहयोग दिया उसी तरह से बाल विवा और दहच प्रथा जैसे समाजी कुरुतिया को भी बंद करने में सहयोग करें कि जिस तरह से मन आपने बनाया और खुले में सौच से मुक्टी पाली उसी तरह से मन बनाईए बाल विवा और दहच प्रथा से मुक्टी पाईए और इसके लिए जो 21 चनवरी को मानोस रिंखला बनेगी उसमें सामिल हो ये सब एक उसरे का हाथ पकड़कर खड़ा हो जाएए पुरे विहार में करोडों लोग खड़ा हो जाएगे तो इसका संदेज साब चला जाएगा तहेज लेने वाला भी बंद कर देगा साब ये होंके सामने भूलिएगा नहीं एक दम मत भूलिएगा ये संकल्थ है आपका सूरे के सामने संकल्थ इसले इसको मत भूलिएगा और सब पूरी मज़टी के साथ इसमें सामिल हो ये बिहार में समाथ सुधार होगा और विकास नहीं समाथ सुधार दोनों मिलकर ही प पुरे समाथ को बदल देगा और हम बेहतर समाथ बना पाएंगे और बिहार जिसका गौरव सारी इतिहास है हम फिर से अपने उस पुराने गौरव के स्थान को प्राप करने में डाम्याब होंगे। पर पहुंचे जहां पर बड़ी संख्या में मौजूद ग्रामिलों ने धोल नगारों के साथ गोपाल मालवी का स्वागत कर चुनाव में समर्थन का एलान किया। समाप्त होने के उपलक्ष में विद्याले परिसर में विदाई सा सम्मान समारों का आयोजन किया गया। पंजाब में संगरूर जेला डिप्टी कमिशनर द्वारा लोहडी के मौके पर आयोजित बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ समागम में विभिन शेत्रों में नाम कमाने वाली तीन लड़कियों को सम्मानित किया गया। इस औसर पर महिला ससक्ती करण के लिए काम करने वाली वक्ता हरिसिंदर कौर ने स्टुडेन को इस मुद्दे पर जागरू किया। आज वी अपनी पातलों आ रही हैंने। ये जे असलियत जैसी वेखनी चाहिए जिते कोई दिन नहीं लंगदा जदो अखबारां दे विच्छ सुर्खिया ना होन कि आज फिरिक नावालग बच्ची दा बलातकार होया है। ये हो जे हालात दे बावजूद मैं केना चानिय के हिंदोस्तानी ओरता ने कमाल कार विखाया है। ना सिर्फ राष्ट्रपती, प्रदान मंत्री, बलके खेड़ां दे मैदान विच देख लो, जंग दे मैदान विच वेख लो, किसे बिजनस बासे तुसी देखना होए तां, युनिवरस्टियां विच देखना जे तां, जो फेरे औरतां दी, बच्चियां दी, इनाने तो माँ पाईयाओ याने। क्योंकि आजकल कुडियां मुंड़ान विच देखना होए ते कुडियां वोर हला शेरी देनी चाहिए तांके वोर अपने फील्ड विच अगे वज़ा। बिहार में शेकपुरा की खुश्बू देहज की बली चरने से बच गई। पांच दिनों तक ससुराल वालों ने खुश्बू को बंधक बना कर महस्देर लाक रुपए के खातिर कैरोशिन छिड़क कर मारना चाहा लेकिन अपने जिंदगी को बचाने के लिए घेरा बंदी को तोड़कर भागने में सफल रही। खुश्बू दहज लोभियों को सजा दिलाने के लिए गुहाल लगा रही है। बारहाल पडिता को न्याय का भरोसा है और दहज लोभियों को कानून के सिकंजे में आने की उम्मीद भी है। लेकिन देखना होगा कि पलिस खुश्बू को न्याय दिला पाती है या फिर अन किराव-ँ संतीम में माने का कोशिज किया ह। हम पाप से करना पाप अलागा करके कि रहला कुर है देरल मांकर मांग और घ्र दढ़ के मांग दृना को दो पूरा देहज के प्रपे विगत कुछ दिनों से बिहार में एक मोहीम के तहट बाल विवार निशेद और दहेज को लेके प्रतिशेद की बात चल रही है इसके पहले से भी कानूनी प्रावधान है लेकिन आब हम इस चीज़ को एक अभ्यान के लुप में ले रहे हैं को थाने में शिकायत किया है उन्होंने कहा कि उनके मकान में वेंडिलेटर से घुस कर चोरों ने उनकी मारूती गाड़ी के तीनों चक्के खोल कर ले गए साथ ही गाड़ी का एक अस्टिपनी बैटरी रेंज एवं कागजात को भी चुरा कर भागए इस मामले को लेकर पुलिस चार्च परताल कर रही है विहार की बेतिया में पश्यम चमपारण चीले की भारतने पास सिमवर्ती शेत्र के अहिर सिस्वा के समिप SSB 44 मी बटालियन ने भारी मात्रा में चरस जब्त करती हुए तसकर को गिरिफतार किया इसकी पुष्टी करते हुए समादेश्टा राजिश टिक्कू ने बताया कि श्पेसल नाका पर तैनात SSB 44 मी बटालियन के इंस्पेक्टर जीदी नरिश कुमार के नेत्रुत में 10 किलोग्राम चरस को जब्त करते हुए एक तसकर को गिरिफतार किया गया है तसकर की पहचान नेपाल के सिर्वा थाने के महादेव गाव निवासी सोहराव शेक के रूप में की गई है आई बढ़ते हैं क्राइम की खबरों की ओर जारखन में गिरिटी चीले के मुफसिल थाना शेतर इस्थीत सीहोडी स्थीत श्यू मुहले में शुकरवार राद डकैतू ने एक घर में चम कर उत्पात मचाया और लगभग 3-4 लाख नगर जरी लेकर चलते बरे मामले की सूचना पर मुफसिल पुलिस मौके पर पहुची और जाच परताल शरू कर दी मिसाना लगा के बोला कि जिस तरह से गोई दरवाजा खूल वाती हैं उस तरह से खुलवाई और मजबूर होगे दरवाजा को खुल करके और बच्चे लोगों को जान से मारने के खंकी दे करके जावी ले करके सारे समान को 15-30 मिनट तक रह करके एक चीज को शान करके पूरा घर में और जूद था वो लेकिज बागते सुनारिन का नाम है उनके घर में घटना घटी है रात में साड़े दस वजे के करीब कुछ हत्यारवन लोग आये हैं जारखन के गुमला जीला निर्वाचन का रहलाए गुमला के निर्वाचन शाखा में कंप्यूटर ऑपरेटर के तौर पर अनुबंद परतैनात सत्यवरत श्रिवास्तो उर्फरिंकू ने परिवारिक विवाद में फासी लगा कर अपनी इहलीला समाप्त कर ली दो माँ पूर्वा 21 नवंबर को ही उसकी शादी बोकारों में हुई थी शादी के बाद से ही अनुबं की नौबत आई वहाँ परिशान हाल था सत्यवरत श्रिवाद में फासी लगा लिया है तो हम लोग अभी आए हैं तो देख रहे हैं उसको लोग यहां के घर के लोग बाड तोड़ करके उसको देखे अंदर से छिटकनी बन थी तो वह खुद फासी लगाया है अभी अब किस वज़े से लगा है उसका फासी जा रही है तो तारण क्या है यह तो अभी लूज़ पर जाच की जा रही है चारखन में खोरी महुआ अनुमंडल शेत्र के गिरिडी कोडर्मा मुख्यमार्ग में एक टेंपो के पलट जाने से योग की मौत शनिवार को हो गई बताय जाता है कि हिरोडी थाना शेत्र भूचरोबाद निवासी निर्मल दास स्वराग से घर वापसी के लिए निमा चौक के पास एक टेंपो में बैठा था तथा मलहो सड़क पर एक गाया गई उसे बचाने के चकर में टेंपो पलट गई तथा निर्मल को गंभीर चोट लगने के कारण जम्मो अस्पताल जाने के क्रम में उसका दम तूट गया मौके पर हिरोडी थाना पुलिस पहुंची हुई थी शुक्रवार की रातरी चंद्वा थाने के सीखनी कुलियरी के पास काटा घर के सवीब खड़े प्रात्मी कभियूकत संजय नायक को अवैद आगने अस्तर के साथ रंगे हाथ धर्द बोचा संबन में चंद्वा थाने में मामला दर्च कर लातिहार जेल भेज दिया अभियूकत संजय के पास से लोहे का बना एक देशी पिश्तौल, 315 बोर का जिन्दा गोली और एक हाई-टेक कंपनी का मोबाइल दो सीम लगा हुआ बरामत किया गया विगत 1218 को पुलिस दिक्षक मोहदय के सुचना पर थाना पर भारी कमलेश्टर पांडे पुलिस दिक्षक टीम बना कर संजय नायक को गिफ्तार किया बिहार के शेकपूरा का चर्चित बैंक लूट कांट कास मुख्य सरगना शेलेंदर कुमार को शेकपूरा पुलिस ने गिरिफ्तार करने में काम्याबी हासिल की है शेलेंदर कुमार बिहार और बंगाल में बैंक लूट की घटनाओं को अंजाम दिया करता था इसका एक बड़ा नेटवर्ग दोनों प्रदेश में काम कर रहा है जो मुख्यता बैंक डकैटी में शामिल है एसपी राजेंदर कुमार भील ने बताया कि इसके पूर्व प्रमोट ताती की गिरिफ्तारी हुई थी उसी से मिलने के लिए शेखपूरा मंडलकारा में मुख्य सरगरा शेलेंदर कुमार आया हुआ था जिसकी रैकिंग पुलिस कर रही थी और आसानी से गिरिफ्तार कर लिया गया है हम लोग को इन्फोर्मेशन थी कि ये पूर्मोट से मिलने आ सकता है जेल में बेसिकली ये पटना में कहीं जगा अपना जगा बदल के रह रहा था कल लोकर इसका शेलेंदर ये आजकल पटना में ही रह रहा है बना लिया है ये मास्टर माइंड है पुरा गटना का मतलब पुरा बलान यही किया है और बाकी इसके साथ साथी और है जिसमें एक प्रमोट पकड़ा गया है छे अभी बाकी है जिन्होंने मिलके इस गटना को अंजाम दिया है उसमें से ये बड़ा हैड मतलब चार-पांच लाग रुपी आपने पास रख लिया है जिसमें एक लाग रुपी ये बैंक में गटना के एक सब्ता के अंतर जमा किया है पटना उसकी हमको जानकारी मिली है पुराना इसका अपरादी कि इत्यास अंजों निकाल रहे है जारखन में गिरडी जीले के ढुमरी प्रखन अंतरगत अंबाडी निवासी सुखदेव महतो का शव रजसरकार और विदेश मंत्राले की सहयोग से शुक्रवार की देर शाम अंबाडी पहुचा शौ पहुंसते ही मृतक की बुढ़ी मा, पत्नी, पुत्र, पुत्रियां, सहित, परिजनों का नयान अश्रू से डूब गया शुकाकुल परिवार के दुख के इस घड़ी में गाउ में मातम का माहौल बना हुआ है बता दे की मृतक सुकदेव महतो की मौत दुबई के ऐसे भी नामा कंट्रक्शन कमपणी में कारे करने के दौरान बीते 17 नमबर को दुबई में ही हो गया था जिसके बाद मृतक के शव को भारत लाने के लिए इस्थानी विधायक जगनात महतो सहित राज्य के रगुवर सरकार ने लगातार प्रयास किया कंट्रक्शन कमपणी द्वारा मौजी की राशी एवाम राज सरकार द्वारा ततकाल राहत राशी मृतक की पत्नी के खाते में हस्तान तरीत कर दिया गया है पर दिया शुंदेव मातों जोकि दुबई में कार्जरत थे यहां पर एक निजी कंपणी में कार्जरत थे और वहां पर उनकी मुचू हुए थी और कल ही उनका 100 जारकन सरकार के मानने रगवर गास जी के और केंजे विधे समंत्री मानने सुस्वा सोराज जी के जोगा स्थानी हमारे सांसर मोरे के र्यास से यह सोब कल पहुंचा हम सब भारती जनता पाटी के करिकरता जिला धक्ष गिरुडी के अगवाई में हम सब प्यूडित प्रवार से मिलकर उनको संतावना देने का काम किया है और राइस सरकार के द्वारा लगबग 22 अज़ा रुपी की रासी तब काल में उनको शहयोग प्रात उनके बैंक खातिम हो गया है घरगोडा शहर के मध्या मीलू पारा गारे असीसियल की माई से ड्यूटी करके वापस लोड़ते समय जमुना भोजनाले में एक जवान का संचालक के साथ लेन देन को लेकर बहस हुआ जिस पर की जवान ने अपने वर्दी धारी एक बस लगभग 25 से 30 जवानों ने जमुना भोजनाले के संचालक और उसके दो भाई वा जीजा की खुले आम मार पीट की पूर्व में भी एक व्यवसाई के ड्राइवर को इसी तरह पीटा था जिसे लेकर नगरवासियों में काफी आकुरोश देखा जा रहा है और आने वाले समय में जल्द ही इनके खिलाब आवाज उठाना प्रारंभ होगा ब्रेटिन में फिलाल इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों को जाने के लिए आप बने रहें आई एनन 24 पर नमस्कार